है। जांच तक हमें सबको धैर्य रखना चाहिए और अभी ऐसी कोई बात नहीं है।
Uttarakhand में हुए भर्ती घोटाले के बाद सियासी गलियारों में कई मंत्रियों के इस्तीफे के चर्चे बड़ी तेजी से हो रहे हैं। उन चर्चाओं पर विराम लगाने का काम राज्य सरकार के मंत्रियों ने किया है। Uttarakhand सरकार में कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल और गणेश जोशी ने इस मुद्दे पर खुलकर मीडिया से बात की। दरअसल haridwar के निर्मल अखाड़े में आयोजित गुरु गोविंद सिंह की पुण्यतिथि में दोनों नेता शिरकत करते नजर आए थे, जहां संतों द्वारा दोनों मंत्रियों का फूलमाला से स्वागत किया गया। इसके बाद दोनों नेताओं ने इस भर्ती घोटाले पर बयान दिए। आपको बता दें, कई दिनों से प्रेमचंद अग्रवाल के इस्तीफे की बात सामने आ रही थी। कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने कहा, फिलहाल कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि पूरी जांच का हमें इंतजार करना चाहिए। और अपने इस्तीफे में उन्होंने क्या कुछ कहा, आइए सुनिए।
तो देखिए, अभी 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 जांच चल रही है, जांच तक हमें सबको धैर्य रखना चाहिए और अभी ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से इस मुद्दे को उछाला गया है या इसको बढ़ाया गया वो आप सब जानते हैं। जांच रिपोर्ट आने दीजिए, सब कुछ स्पष्ट होगा।
आपके इस्तीफे की चर्चाएं कितनी सच्चाई है इसमें?
मैं आपके सामने मंत्री के रूप में हूं, तो इसमें आप किस रूप में लेंगे आप समझिए। मैं लगातार कार्यक्रम में हूं, कल मेरा टिहरी उत्तरकाशी का दौरा है, लगातार मैं कार्यक्रम में हूं। ये ठीक वैसी बात है जैसे आपको याद होगा इकतीस तारीख को मैं rishikesh था, डोईवाला था, मसूरी था और मेरे को कहा दिया कह दिया गया कि आप जो है दिल्ली तलब किए गए। तो ये कुछ लोगों का हो सकता है उनकी तरफ से कुछ।
प्रेमचंद अग्रवाल के बाद गणेश जोशी ने भी इस मामले पर बयान दिया। गणेश जोशी ने प्रेमचंद अग्रवाल का समर्थन करते हुए बोला कि खाली मीडिया पर चर्चाएं हैं, जो भी हकीकत होगी वो सबके सामने आ जाएगी। गणेश जोशी ने बताया कि वो सेना से जुड़े काम के लिए दिल्ली गए थे, जहां उनकी मुलाकात रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से हुई और बाकी काम के सिलसिले में वो और मंत्रियों से भी मिले, लेकिन चर्चाएं कुछ और ही हो रही थी। वहीं गणेश जोशी ने सरकार की तारीफ करते हुए बताया कि उनकी सरकार ईमानदारी से काम कर रही है।
अब ये मीडिया ये कह रही है, ये आप लोगों के बारे सुन, आप लोगों से सुना जाता है कि साहब कोई दिल्ली वो लगा रहा है। मैं भी दिल्ली गया था, मैं तो नहीं नहीं मैं कहता रहा हूँ, मैं भी दिल्ली गया था।
हम हकीकत जानना चाहते हैं।
मैं दिल्ली, अगर आपने देखा होगा, मैं राजनाथ सिंह जी से मिलने गया था, कोई सेना का कुछ काम था। मैं गडकरी जी से मिलने गया था, मसूरी जनरल का काम था। मैं गिरिराज किशोर जी से मिलने गया था, पी एम जी सड़कों का काम था। अब कोई मतलब अपने विभाग से संबंधित कामों के लिए करने जा रहा है तो आप लोग अनुमान लगा लेते हैं, तो इसलिए मैं उसमें
हमारे खाली मालिक चर्चा है चर्चा है, वास्तविकता कुछ नहीं।
हकीकत क्या है इसमें?
नहीं, हकीकत जब होगी सामने आ जाएगी, लेकिन मैं, मुझे नहीं लगता ऐसी कोई चर्चा है। और जहाँ तक हमारी सरकार की बात है, पूरी ईमानदारी से हमारी सरकार चल रही है।
अब कब तक इन भर्ती घोटालों की जांच होगी और सच्चाई सबके सामने आएगी, ये तो वक्त ही बताएगा। haridwar से मुदित अग्रवाल के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, utrakhand tak.